मुवी स्टार्ट होती है पैरिस से जहाँ पर दो सूपर हीरोस एक विलन से लड़ रहे थे ये दोनों सूपर हीरोस थे लेडी बग और कैट नॉयर सारे लोग यहाँ पर इन दोनों को लड़ते हुए देखकर बहुत खुश हो रहे थे इनकी वीडियोस भी बना रहे थे क्योंकि उनको यकीन था कि ये लोग तो अराम से विलन को हरा देंगे और बिल्कुल ऐसा ही होता है इसके बाद हम देखते हैं कि कैट नॉयर लेडी बग से थोड़ी फलर्टिंग करता है इन दोनों ने अपनी आइडेंटिटी एक दूसरे से छुपा कर रखी दी हम देखते हैं कि लेडी बग सूपर हिरो भी एक आम लड़की की तरह ही है जिसका नाम मैरिनेट है और उसे अपने मिराकुलिस से सुपपावस मिलती है इसके साथ ही उसे अपनी क्लास में एक लड़का है एड्रियन जो के बहुत पसंद है पर वो अपने दिल की बात कभी भी एड्रियन को कह नहीं सकी इसके बाद हम मैरिनेट के क्लास को देखते हैं यहाँ पर एक लड़का है जिसको एक्जिबिशन के लिए नियू यॉर्क बुलाया गया है तो पूरी ख्लास ही वहाँ पर जाने को रेडी हो जाती है साथ ही हम एड्रियन को भी देखते हैं जो के काफी दुखी लग रहा था वो सब को बताता है कि उसके डैट तो उसे परमिशन नहीं देंगे नियू यॉर्क चाने की जिस पर मैरिनेट सब को कहती है कि हम सब दोस्त हैं तो पीछे किसी को छोड़ कर नहीं जा सकते इसलिए हमें एड्रियन के फादर से बात करनी चाहिए कि उसे अलाओ कर दे हमारे साथ आने को ये बात सुनकर तो एड्रियन भी काफी खुश हो जाता है दूसी तरफ हम एड्रियन के डैट को देखते हैं जो कि न्यूज चैनल में देख रहे थे कि न्यू यॉर्क में एक एक्सिबिशन होने वाला है जहां पर एक बहुत ही रेर सौड और एक मिराकलिस नेकलिस डिस्पले होगा ये नेकलिस भी एक मिराकलिस था यानि के इसमें भी काफी सूपर पावर्स होंगी इसके साथ ही इनके घर की बेर बश्टी है और एड्रियन के डैट देखते हैं कि बाहर बहुत सारे बच्चे आई हुए है यहां पर एड्रियन के फादर मिलते हैं मैरिनेट से जो कि उनको कन्विंस करती है कि एड्रियन को भी न्यू यॉर्ट भेज आ जाए अब यहां पर तो उसके फादर फॉरण मान जाते है कि एड्रियन भी वहाँ पर जा सकता है जिस पर बाकी सारे बच्चे बहुत ही जादा खुश हो जाते हैं पर इस सब के पीछे एक hidden plan था एड्रियन के फादर इसलिए उसे भीज रहे थे ताके वो भी न्यू यॉर्क जा सकें और उस miraculous necklace को चुरा सकें हम देखते हैं कि लेडी बग कैट नॉयर से मिलती है और उसे पताती है कि कुछ दिन शायद वो यहाँ पर ना हूँ तो उसे पैरिस की देख बाल करनी होगी यहाँ पर हमें पता चलता है कि एड्रियन ही कैट नॉयर है बट ना तो मैरिनेट को यह बात पता थी और ना ही एड्रियन को यह दोनों अलग-अलग जिंगियां जीन रहे थे जहां पर एक दूसरे को ना आइडेंटिटी पता थी और ना ही इन्होंने सीक्रिट रिविल किया था कि यह दोनों भी सूपर हीरोज है इसके साथ ही लेडी बग उसे एक डिवाइस देती है साथ ही उसे बताती है कि जब मैं यहां पर ना हूँ और अगर कोई खत्रे की बात हो तो इसको बजा कर मुझे फॉरण बुला लेना दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एड्रियन जब अपने घर में था तो उसके फादर उसके पास आते हैं और उसे बताती है कि तुम भी अपने दोस्तों के साथ नियू यॉर्क चा सकते हो साथ ही उनका बॉड़ी गाड़ भी एड्रियन के साथ जाएगा अब एड्रियन के लिए एक बहुत बड़े मसले की बात हो गई थी क्योंकि उसने तो लेडी बग से कहा था कि वो पीछे रुक कर पैरिस का ख्याल रखेगा और अगर वो भी न्यू यॉर्क चला गया तो पैरिस की देख बाल कौन करेगा और यहाँ पर अगर कोई मसला हो गया तो फिर क्या किया जाएगा एड्रियन का मिराकलिस उसे आइडिया देता है कि तुम न्यू यॉर्क चले जाओ किसी को भी पता नहीं चलेगा लेडी बग को कैसे आइडिया होगा कि तुम यहाँ पर नहीं हो वो भी यहाँ पर नहीं होगी और अगर कोई मसला होता भी है तो तुमें अपने फोन से पता चल जाएगा इसके बाद हम देखते हैं कि एड्रियन के डैड अपनी मरी हुई बीवी के पास गया है जहाँ पर वो से कह रहा था कि अब मैं वो नेकलिस ले लूँगा जिसके बाद मैं इस सिटी में आके लेडी बग और कैट नौर को हरा दूँगा और उनके मिराकलिस लेकर मैं तुम्हें जिन्दा कर दूँगा दूसी तरफ अब फ्लाइट थी जहाँ पर हम सारे स्टूजन्स को देखते हैं मैरेनेट उस फ्लाइट में आती है जिसके बाद वो अपनी सीट चेंज कर लेती है हम बाद में देखते हैं कि एड्रियन आता है उसके पास और उसे थैंक्यू बोलता है कि तुमने मेरे फादर को कन्विंस किया मैं यहाँ पर सिफ तुम्हारी वज़ा से हूँ वरना तो मुझे परमिशन ही ना मिलती साथ ही हम देखते हैं कि इनके प्लेइन पर कोई अटाक करता है यह टेक्नो नाम का एक विलिन था जिसके पास यह पावर थी कि वो किसी भी चीज के अंदर टेक्नोलोजिकल इशूस क्रेट कर सकता है अपनी पावर को यूज करते हुए वो एक इंजिन को खराब कर देता है जिसकी वज़ा से प्लेइन बहुत ज़ादा डिस्बैलन्स हो जाता है सब काफी परिशान होने लगे थे इतनी ही देर में यहाँ पर एक सूपर हिरो आती है जिसका नाम अनकैनी था वो यहाँ पर बताती है कि वो एक रोबोट है और मजेस्टिया नाम की एक सूपर हिरो ने उसे बनाया था वो सब को बताती है कि बाकी सारे सूपर हिरो भी आने लगी है उनको बचाने के लिए इतनी ही देर में मेजेस्टिया भी वहाँ पर पहुंच जाती है और plane के balance को ठीक करती है टेक्नो इतनी देर में एक engine लेके भागने लगा था इतनी ही देर में यहाँ पर दो और super heroes पहुंच जाते हैं जो के night owl और sparrow थे इसके बाद night owl टेक्नो को पकर लेता है और uncanny अपनी power को use करके plane के engine को फिर से जोर देती है इसके बाद बागी सारे super heroes टेक्नो को पकर कर चले जाते हैं इसके बाद टेक्नो को तो police को दे दिया जाता है हम देखते हैं कि बागी सारे students अब new york पहुंच चुके हैं और exhibition के लिए ready हो रही है यहाँ पर uncanny को इन बच्चों के साथ ही छोड़ दिया जाता है ताकि इनको protection दी जा सके अब यह लोग जब exhibition पर पहुंचते हैं तो वहाँ पर marinate की friend उसे बताती है कि यह एक professor है और यह भी एक super hero है इनकी speciality यह है कि यह किसी भी door को एक portal में change कर सकते हैं uncanny और sparrow भी इन ही सब लोगों के बीच में थे यहाँ पर marinate की friend उसे बताती है कि new york में super hero's को छुप कर नहीं रहना परता पाकि सारे लोगों की तरह इनको अपनी identity चुपानी नहीं परती हम देखते हैं कि एड्रियन के फादर भी यहाँ पर पहुंच चुके थे और उनके पास भी एक miraculous था जिसको वो बाहर निकालते हैं और हमें पता चलता है कि यह भी कौन से villain है इनका नाम था Hawk Moth और इनकी यह super power थी कि अपनी power की वज़ा से यह किसी और को powerful बना सकते हैं अब एड्रियन के फादर टेक्नो के साथ भी एक deal करते हैं कि अगर वो sword और necklace exhibition से चुरा कर उनको दे दे तो वो उसको बहुत ज़ादा powerful बना देगा ताके वो और भी बहुत सारी technology चुरा सके इसके लिए जब वो ready होता है तो वो बहुत सारी power देता है टेक्नो को जिसकी वज़े से वो पुलीस से बहुत असानी से छूट कर भाग जाता है अब बागी सारे students पहुँच चुके थे exhibition पर जहां पर एड्रियन अपने phone में देखता है कि Paris पे किसी बड़े से robot ने हमला कर दिया है यहां पर ये News Marinette को भी मिल जाती है और वो हैरान थी कि अभी तक कैट नॉय क्यों नहीं पहुंचा उस robot को हराने के लिए इतनी ही देर में टेक्नो भी वहां पर आ जाता है और अब तो वो बहुत ही सादा powerful हो चुका था Uncanny और Sparrow अपने real route में आते हैं और उससे लड़ने लगते हैं डोर्मैन अपनी power यूज करके एक portal खोलता है जिससे वो बागी सारे बच्चों को वहां से निकालने लगता है इसके बाद वो Uncanny और Sparrow से भी कहता है कि तुम लोग भी बाहर आ जाओ पर इससे पहले कि वो दोनों यहां से भागते टेक्नो Uncanny को पकर लेता है टेक्नो अपनी power को यूज करके उन दोनों की power को चुरा रहा था और अब वो दोनों बिल्कुल ही useless हो चुके थे जब Marinette और Adrian यह देखते हैं तो उनको realize होता है कि अब उन्हें अपने real super powers को यूज करना पड़ेगा वो दोनों अपने miraculous को use करते हैं और Ladybug और Cat Noir में change हो जाते हैं इसके बाद Ladybug स्पैरो को उठाती है और अपने सामने जब वो देखती है कि Cat Noir भी यहां पर है तो वो उसे पूछती है कि तुम पैरिस में क्यू नहीं और वहां पर रोबोर्ट से लोगों को कौन बचाएगा Cat Noir उसे बताता है कि यह एक बहुत लंबी स्टोरी है मैं तुमें बाद में explain करूंगा इसके बाद वो अनकैनी को बचाने में लग जाते हैं यहां पर टेक्नो तो भागने लगा था जिसके बाद Cat Noir और Lady Bug उनको फालो करती है कि यहां पर किसी तरीके से इसको काबू में लाया जाए अब एक तरफ तो Cat Noir पकड़ा जाता है टेक्नो उसे बहुत जोर से उठा के फैंगता है यहां पर अनकैनी उसे बचाने के लिए रुकती है लेकिन वो नीचे इतनी जोर से गिरती है कि फौरण ही मर जाती है क्योंकि वो एक रोबोर्ट थी मैजेस्टिया जब यह देखती है तो उसे बहुत जादा गुसा आता है मैजेस्टिया उसे उठा कर जोर से फैंगती है मैजेस्टिया तो अनकैनी को अपने हाथों में उठा कर रूने लगती है क्योंकि आखिर में वो रोबोर्ट तो उसी की थी यहाँ पर नाइट आउल भी पहुंच जाता है और लेडी बग और कैट नॉयर को देखकर पूछता है कि तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हो लेडी बग अपनी सूपर पावर यूज़ करती है और वहाँ पर सब कुछ पहले जैसा हो जाता है अनकैनी भी जिन्दा हो जाती है इसके बाद नाइट आउल उन से कहता है कि अपने मिराकलस मुझे दे दो तुम दोनों को यह सब कुछ देने का कोई फाइदा नहीं था पर लेडी बग और कैट नॉयर वहाँ से भाग जाते है यह दोनों छुपकर एक में होल में चले जाते है यहाँ पर लेडी बग अपने फोन में देखती है कि पैरिस में वो बड़ा सा रोबोर्ट बहुत जादा तबाही कर चुका है और साथ ही फौरन गाइब हो गया है इसको देखकर तो लेडी बग बहुत जादा रोने लगती है क्यूंकि वो अब कोई भी चीज ठीक नहीं कर सकेगी लेडी बग की सूपर पावर ही ये थी कि कोई भी चीज को वो ठीक कर सकती है जितनी भी डिस्ट्रक्शन हुई हो वो ठीक हो जाती है लेकिन उसके लिए जरूरी है कि जिस बिलन ने वो सारी डिस्ट्रक्शन की है वो भी वही पर हो पर यहाँ पर तो वो रोबॉर्ट गाइब हो गया तो अब वो कोई भी चीज पहले जैसी नहीं कर सकेगी कैट नॉयर को लगता है कि ये सब कुछ उसकी गलती है क्यूंकि अगर वो वही पर रहता तो ये सारा कुछ ना होता जिसके बाद वो अपना मिराकलिस वही पर रखकर वहाँ से भाग जाता है मैरियनेट उसे रोकने की बहुत कोशिश करती है बट वो बिल्कुल भी नहीं रुपता अब हौक मौत के पास वो नेकलिस आ चुका था ताकि वो उन दोनों के मिराकलिस लाकर दे सके अब एडियन अपने फादर के साथ वापे चला जाता है और हम देखते हैं कि टेक्नो भी अब सिटी में आ चुका है जहाँ पर बाकी सारे सूपर हीरोज उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं उसके पास वो नेकलिस भी था और वो बहुत जादा पावरफुल हो चुका था वो अपने इस नेकलिस को यूज़ करके बाकी सारे सूपर हीरोज के माइन को कंट्रोल कर लेता है और इसी वज़ा से सारे सूपर हीरोज अपने ही सिटी पर अटाक कर देते हैं और हर चीज़ को डिस्ट्रॉय करने लगते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि एक बड़ी सी स्क्रीन पर हौक मौत आ गया है और वो कैट नॉयर और लेडी बग को कहता है कि अपने मुराकलिस मुझे दे दो परना ऐसे ही मैं सारी सिटी को बरबाद कर दूँगा और नूयू यॉर्क देखते ही देखते तबाह हो जाएगा दूसरी तरफ हम देखते हैं अनकैनी और स्पैरो को जो के सब कुछ देख रहे थे वो कहते हैं कि हमें ही जाकर सब को ठीक करना होगा ये दोनों भी नूयॉर्क सिटी में पहुंच जाते हैं जहां पर बाकी सारे सूपर हीरो जिनी पे अटाक कर देते हैं अनकैनी जाती है मेरिनेट के पास और उसे कहती है कि मुझे पता है कि तुम ही लेडी बग हो अनकैनी उसे बताती है कि बाकी सारे इंसानों की आँखों को तो तुम धोका दे सकती हो पर एक रोबोट को नहीं जिसके बाद वो उसे कहती है कि न्यू यॉर्क सिटी को तुम्हारी जरूरत है मैरिनेट अंकैनी को बताती है कि मैं कैट नॉयर के बगेर कुछ भी नहीं कर सकती इसके बाद अंकैनी उसका मिराकलिस लेकर एड्रीन के पाच आती है और उसे बताती है कि लेडी बग को तुम्हारी जरूरत है अब ये सुनते साथी एड्रीन अपना मिराकलिस पहन कर कैट नॉयर बन जाता है और फॉरन लेडी बग के पास पहुंच जाता है लेडी बग तो उसे देखते साथी हग कर लेती है साथी स्क्रीन के उपर टेक्नो सबको मेसेज देता है कि मैं थोड़ी ही देर में एक रॉकेट लाँच करने वाला हूँ अगर तुम लोगों ने मुझे मिराकलिस ना दिया तो ये रॉकेट लाँच हो जाएगा और इसके लाँच होते साथी वर्ल्ड वार्ड डिकलेर हो जाएगी इसके बाद लेडी बग सबको समझाती है कि हमें वो नेक्लिस अब टेक्नो के गले से उतार ना होगा इसके बाद ये दोनों मिल कर जाते हैं टेक्नो के पास जिसके बाद लेडी बग छुपके से उसके गले से वो लॉकेट उतार लेती है वो फॉरन ये नेकलिस स्पेर को देती है जो कि स्पेरो पहन लेती है और उसके पास एक नई पावर आ जाती है जैसे ही टेक्नो के पास से ये लेक्लेस जाता है बाकी सारे सूपर हीरोज भी बिल्कुल ठीक हो जाते हैं टेक्नो फॉरन ही वो रॉकेट लॉंच कर देता है बद बाकी सारे सूपर हीरोज अब ठीक हो चुके थे जिसके बाद मैजेस्टिया उस रॉकिट को पकर के बिल्कुली आउटर स्पेस में फैंक देती है और ऐसे ही सारी चीजे ठीक हो जाती है बाकि सारे सूपर हीरोज भी टेक्नो को पकर लेते हैं और लेडी बग अपनी पावर यूज़ करकर सारी चीजों को ठीक कर देती है सारे सूपर हीरोज लेडी बग और कैट नौर को थैंक यू बोलते हैं हम एंड में देखते हैं कि हौक मौथ इस चीज़ के उपर एंड नहीं करने वाला था और वो उनके मिराकलस चोरी करने की ट्राइ करता रहेगा इसके साथ ही ये मूवी एंड हो जाती है